Welcome back to our YouTube channel technical Wasim. तो आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप अपने voter id card के साथ अपना mobile number link kaise करोगे। अगर आपको अपने voter id card के साथ यूनिक mobile number link है तो आप अपना voter ID card online download कर सकते हो। तो इस वीडियो में आपको step by step full process दिखाएंगे कि आप अपने voter id card के साथ अपना mobile number जो है वो link kaise करोगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी आप सबसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आपको आना होगा अपने मोबाइल फोन, कंप्यूटर, पीसी के ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा voter portal. Voter portal search करने के बाद आपके सामने होम वोटर पोर्टल यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा। तो आपको ये वाला वेबसाइट ओपन कर देना है। Voter portal E C I dot G O V dot in portal open करने के बाद आपके सामने लॉगिन पेज डिस्प्ले हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना mobile number और पासवर्ड फिल करके लॉगिन कर देना, अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर्ड कैंडिडेट हो तब। अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हो ई सी आई पोर्टल पे तो आपको यहाँ पे, अगर आप फ्रेश एप्लीकेंट हो तो आपको यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करना है। क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करने के बाद आपको बताएगा register yourself entering email ID या आपको mobile number एंटर करना होगा। तो आपको यहाँ पे सिंपली अपना mobile number फिल करना है। Mobile number फिल करने के बाद उसके बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके mobile number पे 6 डिजिट वेरिफिकेशन कोड जो है वो सेंड कर दिया जाएगा। तो आपको वो जो कोड है वो यहाँ पे फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करना है। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद mobile number सक्सेसफुली वेरीफाइड होने के बाद आपको यहाँ पे बताएगा कि आपको एक पासवर्ड जो है यहाँ पे क्रिएट करना है। आपको जो यहाँ पे पासवर्ड इंस्ट्रक्शंस है वो दी गई है। यहाँ पे आपको बताया गया है कि 6 कैरेक्टर्स जो है वो आपका पासवर्ड, उम, लॉन्ग रहेगा, इसमें एटलीस्ट 1 डिजिट होगा और 1 स्पेशल कैरेक्टर और 1 अपर केस लेटर होगा। यहाँ पे मैं आपको एक पासवर्ड क्रिएट करके देता हूँ एग्जाम्पल्स के लिए। आपको अपनी चॉइस रहेगी, जो आप पासवर्ड क्रिएट करना चाहते हो वो क्रिएट कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ पी जो है मैंने अपर केस लेटर में डाला, उसके बाद मैं यहाँ पे स्मॉल केस लेटर डालता हूँ और यहाँ पे मैं एट द रेट 123 डाल देता हूँ। आपको अपनी चॉइस रहेगी, यहाँ पे आप 123 या और कुछ भी यूज कर सकते हो। ये मैंने आपको एग्जाम्पल्स के लिए दिखाया। पासवर्ड डालने के बाद आपको यहाँ पे एक सोल्यूशन मैथ आएगा, तो आपको ये सोल्यूशन करके यहाँ पे डालना होगा। जैसे कि 29 आगे फिर इसका इक्वल टू कर देना। इक्वल टू करने के बाद आपको क्रिएट अकाउंट पे क्लिक, क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा welcome to the voter portal. तो आपको यहाँ पे welcome पे क्लिक करना है। Welcome पे क्लिक करने के बाद आपके सामने अगर आप न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो तो आपको इस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आप अपनी करेक्शन कर सकते हो voter car में। उसके बाद आप अपनी यहाँ पे डिलीशन, अपने voter id card को डिलीट भी कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर जो है वो voter id card के साथ लिंक भी कर सकते हो। उसके बाद आप हमें यहाँ पे आपको दिखाएंगे कि करेक्शन कैसे करोगे, आप अपने मोबाइल नंबर को लिंक कैसे करोगे। तो आपको यहाँ पे correction in voter ID card पे क्लिक करना होगा। Correction in voter ID card पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे let's start पे क्लिक करना है। Let's start पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा do you have already voter ID number, तो आपको यहाँ पे yes I have ID number, तो आपको यहाँ पे अपना एमबीबी नंबर फिल करना होगा। एमबीबी नंबर डालने के बाद आपको फैच डिटेल्स पे क्लिक करना है। फैच डिटेल्स पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा we have found this record for your voter ID number, तो आपको यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद उसके बाद आपकी जो यहाँ पे सारी डिटेल शो हो जाएगी। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा reason for applying for correction. अगर आप यहाँ से शिफ्ट हो गए रेजिडेंस से तो आपको इस पे क्लिक करना है। अगर आपको करेक्शन करनी है अपनी एग्जिस्टिंग इलेक्टोरल रोल पे तो आपको यहाँ पे corrections entries in existing electoral roll इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बताएगा you need to update your mobile number, तो आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर जो है अपडेट करना होगा। आप जो मोबाइल नंबर इसके साथ लिंक करना चाहते हो तो आपको मैं प्रेफर करूंगा वही मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल करना होगा आपको। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे छः डिजिट ओटीपी वेरिफिकेशन जो है वो सेंड कर दिया जाएगा। ओटीपी डालने के बाद आपको उसके बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा success your mobile number is verified. उसके बाद आपको जो भी करेक्शन करनी होगी तो आपको यहाँ से आप अपने name, date of birth, gender, photograph, name of relative, type of relation, address correction, तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा मोबाइल नंबर, क्योंकि हमें जो आप दिखा रहे हैं हम आपको वो मोबाइल नंबर की करेक्शन दिखा रहे हैं। तो आपको यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद अगर आपके पास आधार नंबर है तो आपको yes I have Aadhaar number पे क्लिक करना। अगर आपके पास आधार नंबर नहीं है तो आपको I am not able to furnish my Aadhaar पे क्लिक करना है।
इस पे क्लिक करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको प्लेस एंटर करनी है कि आप किस प्लेस से यहाँ पे अपना जो फॉर्म है वो सबमिट कर रहे हो। तो उसके बाद आपको यहाँ पे अपना नाम जो है वो एप्लीकेंट का नेम फिल करना होगा। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपकी जो यहाँ पे सारी डिटेल्स फिल हो जाएगी। उसके बाद आपको अगर आप अपने फॉर्म में एडिट करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको एडिट का ऑप्शन आ रहा है। अगर आप अपना फॉर्म सबमिट करना चाहते हो तो आप यहाँ से सबमिट पे क्लिक करोगे। तो सबमिट पे क्लिक करने के बाद सबमिट करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन रेफरेंस आईडी जनरेट होगा। तो उसके बाद यहाँ से आप अपना एप्लीकेशन स्टेटस भी चेक कर सकते हो। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसी लगी वीडियो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू.